आज हम लोग A meter और volt meter के बार में पढ़ेंगे A meter एक ऐसा device है जिससे हम electric current को मेजर करते हैं यानि विदुधारा की माब लेते हैं उसी तरह से volt meter एक ऐसा device है जिसके मेज़र से हम potential difference विभवानता माबते हैं A meter को किसी की circuit में series में connect किया जाता है स्रेनी करम जबकि volt meter को किसी भी circuit में parallel यानि कि pass और करम में connect किया जाता है A meter को इस परकार से दिखाया जाता है circuit में volt meter को इस तरह से दिखाया जाता है circle के अंदर B और यहां circle के अंदर A A meter का resistance बहुत low होता है volt meter का high होता है इसके बारे में लोग आगे पढ़ेंगे जब हम resistance के बारे में जान जाएंगे तब series या parallel क्या है यही आगे ही पढ़ना है इसलिए A meter और volt meter का जाला जानकारी जैसे जैसे chapter आगे पढ़ता जाएंगे लोग उसके बारे में मिलेगा एक circuit को देखते हैं यह रहा है इसका battery की उसमें बीच में wire को cut करके A meter को connect कर दिया जाता है ध्यान जाना है कि प्लस वरा sign यहां प्लस sign से match करना चाहिए उसी दा से volt meter आते हैं यह battery यह key और हम लोग bulb के दोनों पहले और बाद दो हिंद बर एक wire को connect करके निकालते हैं और वहां पर volt meter connect किया जाता है पासर करम या पैलल का मतलब होता है एक के पीछे एक जैसे volt meter के नीचे bulb स्रीज का मतलब होता है ठीक बगल में left या right side जैसा कि इसमें है बल्व के यह left side आप चाहें तो यह meter को इधा भी connect कर सकते हैं A meter का जो भी answer आएगा या मान आएगा वो एंपियर में लिखा जाएगा उसका संकेत या symbol होता है A जब कि वोल्ट-meter का जो भी मान आएगा वो वोल्ट में लिखा जाएगा संकेत होता है B और इसके बारे हमनों धीरे धीरे आगे सिखते जाएगे जैसा वीडियो नया नया अप्लोड करेंगे